Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, reasoning के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए आज का लेसन अपन शुरू करते हैं। आपको दे रखा है दो ट्रेनों के संबंधित अनुपात की तुलना करें, जिसमें एक आपको चौवन किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरी है वो दस मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है। तो इसमें आपको संबंधित अनुपात की तुलना करनी है। देखिए अनुपात जब भी अपन निकालते हैं तो दोनों तरफ जो राशियां होती हैं वो समान होनी चाहिए, तभी अनुपात अपन निकाल सकते हैं। जैसे दोनों तरफ लीटर होता है उसका निकाल सकते हैं, दोनों तरफ सेकंड होता है उसका निकाल सकते हैं। अगर एक तरफ मीटर होता है दूसरी तरफ लीटर होता है तो उसका अपन अनुपात नहीं निकाल सकते। यहाँ पर देखिए किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है और यहाँ पर मीटर प्रति सेकंड दे रखा है, तो या तो इसको मीटर प्रति सेकंड में बदल लो या फिर इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदल लो। दोनों में एक इकाई में बदलने के बाद ही अनुपात इनका निकलेगा। तो ये मीटर प्रति सेकंड में दे रखा है तो इसको भी मीटर प्रति सेकंड में बदल लो। तो किलोमीटर प्रति घंटा को जब मीटर प्रति सेकंड में अपन बदलते हैं तो पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई इसको कर देते हैं। इसको जब अपन सोल्व करेंगे तो अठारह तीस चौवन और पाँच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह आएगा। पंद्रह क्या आएगा, मीटर प्रति सेकंड आएगा। यहाँ पर भी मीटर प्रति सेकंड दे रखा है, यहाँ पर भी पंद्रह मीटर प्रति सेकंड अपना आ गया। तो देखिए अब अपन को अनुपात निकालना है पंद्रह मीटर प्रति सेकंड अनुपात दस मीटर प्रति सेकंड। तो इसको डिवाइड कर दो, पाँच का भाग दोनों में जाता है, पाँच दूनी दस और पाँच तिया पंद्रह, तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो आपको ऑप्शन थर्ड में दे रखा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, शंभू और सुमास्वर की वर्तमान आयु जो है वो क्रमशः पाँच अनुपात चार दे रखी है। तीन वर्षों के बाद में उनकी आयु का जो अनुपात है वो ग्यारह अनुपात नौ हो जाता है। तो सुमास्वर की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, सुमास्वर की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए मैंने आपको बताया था कि ना तो आपको अक्स मानना है ना सौ मानना है, क्या करना है, ऑप्शन अप्रोच से इस क्वेश्चन को आपको सोल्व करना है। तो ऑप्शन अप्रोच से सोल्व करने के लिए देखिए यहाँ पर एक तरफ आपको शंभू दे रखा है और एक तरफ सुमास्वर दे रखा है। सुमास्वर का अनुपात कितना दे रखा है आपको, चार दे रखा है, यानी कि चार का भाग इनमें से कौन से में जाता है, देखो सत्ताईस में नहीं जाता, पैंतीस में चार का भाग नहीं जाता, या तो चौबीस में जाएगा या फिर किस में जाएगा, चालीस में जाएगा। चौबीस या चालीस इनमें से एक को लेकर देखो, देखो पहले चौबीस को लेकर देख लेते हैं। माना कि जो सुमास्वर है उसकी आयु कितनी है, चौबीस वर्ष है। तो एक तरफ आपको शंभु दे रखा है और एक तरफ सुमास्वर, तो ये तो शंभु हो गया और ये सुमास्वर है। सुमास्वर की वर्तमान आयु मान लो चौबीस है, ठीक है। तो देखो इसमें पाँच अनुपात चार का अनुपात दे रखा है, तो छः का भाग दोगे तो छः चौक चौबीस और छः पंजो तीस, इसका जो अनुपात है वो चार अनुपात पाँच आ गया, जैसा आपको दे रखा है पाँच अनुपात चार, तो ये पाँच हो गया और ये चार हो गया। तीन वर्षों के बाद में उनकी जो आयु है उनका अनुपात क्रम से ग्यारह अनुपात नौ हो जाता है। अब देखो तीन वर्षों के बाद की बात हो रही है, चौबीस में तीन जोड़ोगे तो कितना आएगा, सत्ताईस आ जाएगा, और तीस में तीन जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, तैंतीस आ जाएगा। अब इनका अनुपात निकालो, तीन का भाग दोगे तो इसमें कितना आएगा, नौ आएगा।
और इसमें तीन का भाग दोगे तो कितना आएगा, ग्यारह आएगा, यानी कि ग्यारह अनुपात नौ। क्या वास्तव में ग्यारह अनुपात नौ होता है? बिल्कुल होता है, ग्यारह अनुपात नौ हो जाता है जब तीन वर्ष के बाद की बात करें तो। तो इसमें सोमेश्वर की जो आयु होगी वो कितनी होगी, चौबीस होगी। अगर अपन चौबीस मानकर इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं तो तीन वर्षों के बाद में शंभू और सोमेश्वर की आयु का अनुपात कितना आ जाता है, ग्यारह अनुपात नौ आ जाता है। इसलिए ऑप्शन सेकंड क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, नीरज, उमेश और धीरज, इनकी कुल आयु का योग इस बार दे रखा है 93 वर्ष और 10 वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार दे रखा है, तो धीरज की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। देखिए पहले वाले क्वेश्चन में आपको पहले भी अनुपात दे रखा था और बाद में भी अनुपात दे रखा था, लेकिन इस बार आपको पहले में अनुपात नहीं दे रखा है, पहले इन तीनों की टोटल आयु आपको दे रखी है। तो देखिए धीरज की आपको वर्तमान आयु पूछी है, इसलिए धीरज का अनुपात कितना दे रखा है आपको, चार दे रखा है। अब आपको पहले इनका योग दे रखा है ना 93, तो 93 योग होने के लिए अपन ये देखेंगे कि जो चार आपको दे रखा है, चार का भाग कौन कौन सी संख्या है जिसमें नहीं जाता। पहले अपन जाने वाली देख रहे थे, इस बार नहीं जाने वाली देखेंगे क्योंकि योग जो है वो एक विषम संख्या है। तो देखिए बत्तीस है, बत्तीस में चार का भाग जाता है, आठ चौक बत्तीस, चौबीस में भी जाता है, तो ये दोनों ऑप्शन तो इसमें नहीं होंगे। चौंतीस वर्ष और अड़तीस वर्ष इन दोनों में नहीं जाता। देखिए पर अड़तीस वर्ष को लेकर देख लेते हैं, मान लेते हैं कि धीरज जो है उसकी वर्तमान आयु कितनी है, अड़तीस वर्ष है। मान लेते हैं उनकी वर्तमान आयु कितनी है, अड़तीस वर्ष है। तो दस वर्ष पहले का अनुपात आपको दे रखा है, तो दस वर्ष पहले कितनी होगी, ये अट्ठाईस होगी। अभी वर्तमान आयु अड़तीस है तो दस वर्ष पहले कितनी होगी, अट्ठाईस होगी। उसी तरीके से ये नीरज है और ये उमेश है, इनका अनुपात दो अनुपात तीन दे रखा है, दो अनुपात तीन अनुपात चार दे रखा था, ठीक है। दो अनुपात तीन है वो नीरज का है और उमेश का है। धीरज की तो अपन ने निकाल ली, अट्ठाईस हो गई। अब अट्ठाईस में देखिए किसका भाग जाता है, सात चौक अट्ठाईस होता है, इसका मतलब सात या इक्कीस और सात दूनी चौदह, ठीक है। तो ये इसको अब वापस काटेंगे अपन तो दो अनुपात तीन अनुपात चार आ जाएगा, ठीक है, इतना आ गया। अब आपको टोटल आयु का जो योग है वो 93 दे रखा है। अब आप एक बार कैलकुलेशन कर लो, देखो इनकी 10 वर्ष पहले की आयु अगर 28 थी, अब इनकी 10 वर्ष बाद की आयु कितनी होगी। इनके 10 वर्ष बाद की आयु निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, 21 जो है ना इसमें 10 जोड़ देंगे तो इकतीस आ जाएगी। 14 जो है ना इसकी 10 वर्ष बाद की आयु निकालने के लिए 14 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 24 आ जाएगा। और इसकी वर्तमान आयु अपने ऑप्शन के अनुसार कितनी मानी है, अड़तीस मानी है। तो अड़तीस को इकतीस को और चौबीस को जोड़ दो, अड़तीस को इकतीस को और चौबीस को, ये तो अड़तीस है, ये इकतीस है और ये चौबीस है, इनको जोड़ दो, आठ चार बारह और एक तेरह, तीन एक, बाद में ये एक और दो तीन हो जाएगा, तीन दो छः, तीन तीन नौ, नाइन्टी थ्री आ गया बिल्कुल। तो अपन ने अड़तीस मानी थी, इसलिए धीरज की जो वर्तमान आयु हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, अड़तीस वर्षीय, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नीचे दी गई श्रृंखला अक्षरों एवं संख्याओं का अनुक्रम प्रयोग करती है, गलत संयोजन आपको पहचाना है, यानी कि एक सीरीज को फॉलो करते हुए चारों ऑप्शन आपको दे रखे हैं, इनमें से गलत संयोजन कौन सा है, यानी कि जो सीरीज को फॉलो नहीं करता है वो आपको बताना है। तो एम यू बारह H E seventy eight W E, यहाँ पर भी सेवेंटी एट है, यहाँ पर सेवेंटी थ्री है, यहाँ पर भी सेवेंटी एट है, तो आपको ज़्यादा देखने में दिक्कत नहीं हुई होगी। यहाँ पर सेवेंटी एट है, एट है, थ्री है, यहाँ पर आपको आराम से ये पता चल जाएगा कि ये एक संयोजन को फॉलो नहीं करता, इसलिए ऑप्शन थर्ड आपको जो कूट नंबर दे रखा है फोर्थ, ऑप्शन थर्ड इसमें दे रखा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन देखिए, जहाज जैसे कप्तान से संबंधित है वैसे ही अखबार किसी से संबंधित है। जहाज जैसे कप्तान से संबंधित है उसी तरीके से अखबार किससे संबंधित है? मुद्रक से संबंधित है, संपादक से है, पाठक से है या फिर प्रकाशक से है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा संपादक। जिस प्रकार से एक जहाज को चलाने के लिए वो कप्तान होता है उसकी ज़रूरत होती है, तो उसी तरीके से अखबार का भी कौन होता है? संपादक होता है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। निम्नलिखित शब्दों में से विषम शब्द को चुनना है, यानी कि जो मेल नहीं खाता इनमें से वो शब्द कौन सा है। देखिए सेंटीमीटर, लीटर, मील, गज, इनमें से विषम शब्द कौन सा है। देखिए सेंटीमीटर है वो दूरी को नापने के लिए अपन प्रयोग करते हैं, गज को भी दूरी के नापने के लिए प्रयोग करते हैं, मील, किलोमीटर ये भी अपन दूरी को नापने के लिए ही प्रयोग करते हैं, लेकिन लीटर को दूरी नापने के लिए प्रयोग नहीं करते। ठीक है, लीटर क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा, ये इन तीनों से भिन्न है। निम्नलिखित शब्दों में से विषम शब्द चुनना है, फिर से विषम चुनना है, पृथ्वी, ग्रहिका, उपग्रह और चंद्रमा। पृथ्वी, ग्रहिका, उपग्रह और चंद्रमा। देखिए पृथ्वी को देखोगे आप, उपग्रह को देखोगे, चंद्रमा, तो ये आकाशीय पिंड है, जबकि ग्रहिका एक आकाशीय पिंड नहीं है, इसलिए ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। पोशाक का जो संबंध दर्जी के साथ में है वही संबंध आपको किसका बढ़ई के साथ में है ये बताना है। या इस तरीके से देख लो, दर्जी का जो संबंध है वो पोशाक के साथ में है, तो बढ़ई का जो संबंध है वो किसके साथ में होगा? लकड़ी के साथ में, कपड़े के साथ में, फर्नीचर के साथ में या फिर चमड़े के साथ में। तो बढ़ई का संबंध किसके साथ में होता है? फर्नीचर के साथ में होता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। असंगत को ज्ञात करना है। अगस्त, अप्रैल, सितंबर, जून। वो आप कहोगे सर इसमें असंगत वाली कौन सी बात है, सारे महीनों के नाम दे रखे हैं। देखिए इसमें बिल्कुल बात है, अप्रैल में कितने दिन होते हैं? तीस दिन होते हैं। सितंबर में कितने दिन होते हैं? तीस दिन होते हैं। जून में भी तीस दिन होते हैं। लेकिन अगस्त में अगर दिन की बात करोगे तो कितने होते हैं? इकतीस दिन होते हैं। इसलिए अगस्त यहाँ पर विषम है, असंगत है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा।
दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षर या जो संख्या जो भी आपको दे रखा है उसको आपको चुनना है। साइकोलॉजी मानव, बाद में ऑर्निथोलॉजी आपको आगे बताना है। यानी कि मानव का जो अध्ययन है, मानव विज्ञान का अध्ययन करने की जो शाखा होती है उसको अपन साइकोलॉजी बोलते हैं और उसी को अपन मनोविज्ञान बोलते हैं। उसी तरीके से आपको बताना है कि और ऑर्निथोलॉजी किसको बोलते हैं, पक्षी, कीड़े मकोड़े, सरीसृप या ज्वालामुखी। तो देखिए इसका आंसर होगा पक्षी। पक्षियों का अध्ययन करने की जो शाखा होती है उसको किस नाम से जानते हैं, ऑर्निथोलॉजी के नाम से जाना जाता है। अगला देखा है M N O L R I V, ये आपको बताना है आगे क्या आएगा। देखिए इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आता है ना, तो सबसे पहले आपको नंबरिंग कर लेनी है। एम कितने नंबर पे आता है, तेरह नंबर पे आता है। एन चौदह नंबर पे आता है, ओ पंद्रह नंबर पे आता है, एल बारह नंबर पे आता है, आर अट्ठारह नंबर पे, बाद में आई नौ नंबर पे और वी बाईस नंबर पे। आगे कौन सा लेटर आएगा वो आपको बताना है। तो आप इनको थोड़ा सा अगर ध्यान से देखोगे तो देखो तेरह दे रखा है, चौदह दे रखा है, पंद्रह दे रखा है, उसके बाद में बारह, अट्ठारह, नौ, बाईस। सर तीन तो आपको समान दे रखे हैं, उसके बाद में आगे वाले में थोड़ी सी दिक्कत हो गई। देखिए क्या दिक्कत है यहाँ पर, तेरह उसके बाद में एक छोड़कर एक आओ, चौदह को छोड़ दो, तेरह और पंद्रह कितना जुड़ा है यहाँ पर, दो जुड़ा। पंद्रह के बाद में अट्ठारह कितना जुड़ा है यहाँ पर, तीन जुड़ा। अट्ठारह के बाद में बाईस कितना जुड़ा, चार जुड़ा। उसी तरीके से चौदह बाद में बारह कितना माइनस हुआ, दो माइनस हुआ। बारह के बाद में नौ कितना हुआ, तीन माइनस हुआ। अब नौ के आगे यानी बाईस के आगे जो संख्या आएगी ना वो इस वाले एकांतर क्रम में आएगी। तो पहले दो माइनस हुआ, तीन माइनस हुआ, अब की बार कितना माइनस होगा, चार माइनस होगा। तो नौ में से चार माइनस करोगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा। और इंग्लिश अल्फ़ाबेट में पाँच पे कौन सा लेटर आता है, पाँच पे ई आता है, इसलिए ई आपको ऑप्शन सेकंड में दे रखा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको तेरह चौदह पंद्रह देखकर आप देखने बैठ जाओगे तो वहाँ से आपका क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा। यहाँ पर आपको एकांतर क्रम में कौन सी श्रेणी बन रही है वो आपको देखना पड़ेगा। ऑप्शन सेकंड ई इसका आंसर होगा। इस प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द या कोई अक्षर या जो संख्या आपको दे रखी है वो कौन सा बताना है, विषम वाला। देखिए R S T U English alphabet में बिल्कुल इसी तरीके से होते हैं, ये एकदम क्रम वाइज है, R S T U V W J K L M N O P बिल्कुल इसी तरीके से होता है। एम के बाद में N O P Q V W X Z, बीच में यहाँ पर क्या आएगा, वाई आएगा। वाई यहाँ पर आपको नहीं दे रखा है, यानी कि ये कौन सा है आपका विषम है। बाकी सभी एक क्रम वाइज दे रखे हैं, लेकिन यहाँ पर क्रम नहीं बन रहा, यहाँ पर वाई है वो मिसिंग है। ऑप्शन फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा। ए और बी एक विवाहित जोड़ा है, एक्स और वाई भाई हैं, ए का भाई एक्स है, बताइए कि वाई का बी से क्या संबंध है। देखो यहाँ पर ए का भाई एक्स है, यानी कि ये ए है, उसका भाई है, ये एक्स है, ये भाई हो गया। ए के बारे में अभी अपन को नहीं पता है कि ये क्या है। ए का भाई कौन है, एक्स है। हम देखिए एक्स और वाई भाई हैं, ये एक्स है और ये वाई है, ये दोनों भाई हैं, इसका मतलब ये भी पॉजिटिव हो गया। आगे आपको दे रखा है ए और बी एक विवाहित जोड़ा है, ए और बी ये एक विवाहित जोड़ा है। इसमें अभी अपन को ये नहीं पता है कि ए है वो पति है या फिर पत्नी है, या फिर बी जो है वो पति है या पत्नी है, ये अपन को नहीं दे रखा है। आपको बताना है कि वाई का बी से क्या रिश्ता है, इस वाई का इस बी से क्या रिश्ता है। देखिए वाई और एक्स दोनों आपस में भाई हैं। अब जो एक्स का रिश्ता होगा वही रिश्ता किसका होगा, भाई इसका वाई का होगा। तो देखिए अगर, अगर सपोज कीजिए ए जो है वो पत्नी होती है और बी है वो पति होता है, तो ये इसकी पत्नी होगी और पत्नी का ये क्या हो गया, भाई हो गया। तो पत्नी का भाई क्या होता है, साला होता है। एक तो ये कंडीशन हो सकती है। दूसरी कंडीशन देखो, अगर ए जो है वो पति होता है और बी है वो पत्नी होती है, तो, तो देखिए अगर बी पत्नी होती है, ए क्या होता है, पति होता है, तो ए भाई है किसका, एक्स का, और यही भाई किसका है, वाई का। अगर इस कंडीशन में होगा तो बी का वाई क्या होगा, देवर होगा, देवर होगा या फिर जेठ होगा। अगर छोटा है तो देवर हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा तो जेठ हो जाएगा। तो ये साला भी हो सकता है, देवर भी हो सकता है, कज़न वगैरह ये नहीं होगा, भाई वगैरह ये नहीं होगा, या तो साला होगा या फिर देवर होगा। ऑप्शन फर्स्ट में आपको दे रखा है, यही इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है आपको सारे क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही प्रोवाइड हो सके। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thanks for listening, God bless you all.